बजरंग दल ने वारिस पठान का पुतला जलाया 15 करोड मुसलिम ने 90 करोड हिंदू को लड़ाने के बयान की कड़ी निंदा की गई यूपी के संभल में बजरंग दल ने वारिस पठान का पुतला फूका और वारिस पठान के बयान 15 करोड मुसलिम 90 करोड हिंदूों पर भारी पड़ेंगे की निंदा करते हुए सरकार से कारवाही की मांगी उत्तर प्रदेश के जिला संभल में बहजोई रोड पर इस थी जनता पेट्रोल पंप के समक्ष बजरंग दल के कारेकरताओं ने ए आई एम आई एम के नेता वारिस पठान का पुतला बना कर पहले फांसी लगाई फिर पुतला जला कर अपना रोश व्यक्त किया नगर के बहजोई रोड पर बजरंग दल के नगर सह संयों जट अजीत सैनी के नेतरताओं में सभी कारेकरता एकत्र हुए उन्होंने वारिस पठान जैसे नेताओं को देश का घद्दार बताया हिंदो मसलिम में खाई पैदा करने वाला राश्टर विरोधी तत्व बता कर ऐसे लोगों को ढूंड ढूंड कर जेल में डालने के साथ ही राश्टर द्रोग का मुकतमत चलाने की बात कही और फांसी लगाने की केंदर सरकार से मांगी गई इस अफसर पर विश्व हिंदू परिशत के जिला ध्यक्ष अजे कुमार शर्मा ने कहा कि AIMIM एक राश्टर विरोधी संगठन है इस संगठन से जुड़े हुए किसी भी नेता का बयान भारत माता की जे जे कार करने के लिए नहीं आता AIMIM की मीटिंग में सभाओं में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे बोले जाते हैं ऐसे में आवश्चक है कि ऐसे संगठनों पर तुरंट पाबंदी लगाई जाए और इससे जुड़े सभी नेताओं को जेल में डाला जाए उन्होंने वारिस पठान के इस बयान पर कि 15 करोड मुस्लिम 90 करोड हिंदूओं पर भारी पढ़ेंगे की कड़ी भतर्सना करते हुए कहा कि हिंदू समाज का प्रतिने धित्व करने वाला संगठन विश्व हिंदू परिशत ऐसे बयान के लिए वारिस पठान को कभी मांप नहीं करेगा और ऐसे गद्दार भारत वर्ष के जिस कोने में जिस गली में जहां भी होंगे चुन-चुन कर उन्हें गद्दार मानकर आत करती है और पठान इसके नाम के आगे लिखा हुआ है पठान तो बड़े सच्चे और अच्छे व्यक्ति होते हैं लेकिन इस नमक हराम ने जिस प्रकार से हिंदू और मुसलमानों को लड़ाने का एक काम किया है हिंदू के लिए खुली चेताब निदी है विश्व हिंदू परसर अपने हिंदू समाज के बलबूते पर एक ऐसे बारिष पठानों के लिए धून धून कर इस धर्ती से उनके लिए उनके आवकाद दिखा दियाएगी उनके लिए सवक्ष पढ़ादिया जाएगी अर्ष के गद्दारों को बारिष पठान कैसे नमक हराम लोगों के यह दलालों का उन्गद्दारों का राष्ट के खाते हैं और राष्ट के साथ गद्दारी करते हैं ऐसे बारिस पठान जीसे सभी गद्दारों का आधनक्यों का हमने पुतला हुगा है